नमस्कार दोस्तों, मैं अब्दुल कलाम आज़ाद rz classes के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज है 6 जून और 6 जून के current affairs के जितने भी क्वेश्चन हैं उन पर हम आज चर्चा करेंगे। क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आप सबसे निवेदन करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि प्रत्येक दिन नए वीडियोस अपडेट होने पर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप इस वीडियो को पूरा देखें, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए आइए दोस्तों शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है 5 जून। 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे डेट की बात होती है तो आइए हम चलिए कुछ और डेट की हम बात कर लें जो अभी हमने फिलहाल पढ़ा है। एक जून, एक जून को इंटरनेशनल चिल्ड्रन डे मनाया जाता है। 1 जून को इंटरनेशनल चिल्ड्रन डे मनाया जाता है। ठीक, दूसरा हमारे पास 1 जून को ही world milk day, world milk day, 1 जून को ही हम वर्ल्ड मिल्क डे भी मनाते हैं। और फिर इसमें एक और इम्पोर्टेंट डे है 3 जून, जो विश्व साइकिल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये आपको तीनों डेट और भी याद करने की ज़रूरत है जो अभी फ़िलहाल बीते हैं कुछ ही दिन पहले। हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय वैक्सीन गठबंधन का गठन कब हुआ था? इसको हम इंग्लिश में जी ए वी आई कहते हैं, गावी। तो इसका सही आंसर है सन 2000। अब इसके बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करते हैं। गावी, जी ए वी आई, ये स्टैंड करता है the global alliance for vaccine and immunization. इसका हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो जिनेवा में है। जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में है, जिनेवा में है। और ये जो संस्था है इसके फाउंडर कौन है? तो ये संस्था Bill and Melinda Gates foundation के, के द्वारा फाउंडिंग की गई है। अच्छा, एक जो महत्वपूर्ण बात हमको इसके बारे में जानने की ज़रूरत है तो भारत से रिलेटेड है। भारत टीकों में विश्व में सबसे अग्रणी है। ये विश्व के लगभग 60% टीकाकरण में इसका योगदान है। तो विश्व में भारत टीकाकरण उत्पादन में सबसे अधिक आगे है और जितने भी पूरी दुनिया में टीकाकरण होता है उसमें साठ पर-, साठ परसेंट हिस्सेदारी भारत की है। तो ये महत्वपूर्ण तथ्य हैं दूसरे क्वेश्चन से। चलिए हम क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर तीन हमारा है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय और शहरी कार्य मंत्रालय की संयुक्त योजना ट्यूलिप की शुरुआत किसके लिए किया गया है? यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन है और इसका सही जवाब है इंजीनियरिंग के विद्यार्थियों को इंटर्नशिप के लिए। मानव संसाधन विकास मंत्रालय और शहरी कार्य मंत्रालय की संयुक्त योजना ट्यूलिप की शुरुआत किसके लिए किया गया है? तो इंजीनियरिंग के विद्यार्थियों को इंटर्नशिप के लिए। अब यहाँ पे दो महत्वपूर्ण तथ्य आते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय, तो इसके मानव संसाधन विकास मंत्रालय, तो यानी कि यहाँ पर अभी वर्तमान समय में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? तो रमेश, आप नाम याद रखिए, रमेश पोखरियाल निशंक, पोखरियाल निशंक। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत जितने भी कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटीज़, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। दूसरा यहाँ पे हम देख रहे हैं शहरी कार्य मंत्रालय, तो शहरी कार्य मंत्रालय शहर में जो कार्य शहरीकरण से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं वो शहरी कार्य मंत्री देखते हैं और इस समय शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी हैं। ये दोनों लोग कैबिनेट मंत्री हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, ठीक है। तो ये आप तथ्य याद रखिएगा। सवाल नंबर, क्वेश्चन नंबर चार की तरफ हम आते हैं। अभी हाल ही में आपने देखा होगा, हाल ही में काफ़ी चर्चा में आए थे तबलीगी जमात, उसी से रिलेटेड ये सवाल है। गृह मंत्रालय ने वीजा शर्तों के उल्लंघन मामले में 2550 तबलीगी जमातियों को भारत में आने पर कितने वर्षों तक के लिए रोक लगा दिया है? तो इसका सही जवाब है दस वर्ष, दस वर्ष इसका सही जवाब है। अब यहाँ पे हमारे गृह मंत्रालय एक टर्म्स इस्तेमाल हुआ है, तो गृह मंत्री इस समय वर्तमान समय में हमारे भारत के भारत के वर्तमान गृह मंत्री कौन है? तो श्री अमित शाह जी, श्री अमित अमित शाह जी हैं, ये हमारे होम मिनिस्टर हैं। और तबलीगी जमात से अगर रिलेटेड हम बात करें, तबलीगी जमात इसका मुख्यालय दिल्ली में निजामुद्दीन में है, दिल्ली में निजामुद्दीन में है, जो दुनिया के लगभग सौ देशों में जमात, तबलीगी जमात से रिलेटेड अपने प्रोग्राम, अपने कार्यक्रम को ये संचालित करते हैं। तो इसका मरकज़ या इसका मुख्यालय, मरकज़ या मुख्यालय हम कहें तो ये दिल्ली में निजामुद्दीन में है, जहाँ पे ये तबलीगी जमात कोरोना की वजह से सुर्खियों में आए थे। चलिए अगला सवाल हम सवाल नंबर पाँच, सरकार, किस सरकार ने नगर वन कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? किस सरकार ने नगर, नगर वन कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो इसका सही जवाब है भारत सरकार। भारत सरकार ने 5 जून पर्यावरण दिवस के अवसर पर नगर वन कार्यक्रम का शुभारंभ किया है, जिसके तहत इनका टारगेट है, जिसका टारगेट है 5 वर्ष के अंदर 200 शहरी वन क्षेत्र तैयार करना, 200 शहरी वन क्षेत्र तैयार करना। अच्छा जी, इसमें एक इम्पॉर्टेंट तथ्य और हम कर सकते हैं, पर्यावरण मंत्री कौन है? पर्यावरण मंत्री कौन है? तो हम याद कर सकते हैं प्रकाश जावड़ेकर, प्रकाश जावड़ेकर, प्रकाश जावड़ेकर ये हमारे केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं। तो ये बातें याद रखने वाली तथ्य है। सवाल नंबर छः, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ में भारत ने किसे नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? तो इसका सही जवाब है ब्रजेंद्र नवनीत। ब्रजेंद्र नवनीत ये भारत की तरफ से नए राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं विश्व व्यापार संगठन में। डब्ल्यूटीए यहाँ पे जो स्टैंड करता है डब्ल्यूटीए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर तो ये है जिनेवा, जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में है। अच्छा, डब्ल्यूटीए के कितने मेंबर्स हैं? तो एक सौ चौंसठ देश इसके मेंबर हैं, एक सौ चौंसठ देश मेंबर हैं। अब महत्वपूर्ण बात है कि डब्ल्यूटीए का फाउंडेशन कब हुआ था, ये कब इस्टेब्लिश हुआ था? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो हमें याद रखना चाहिए। अब अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोगों के लिए फ्री इंटरनेट प्रदान करने वाला पहला राज्य बना। गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोगों के लिए फ्री इंटरनेट प्रदान करने वाला पहला राज्य बना। अब आपके पास चार ऑप्शन है, चार राज्य दिए हुए हैं। इन चार राज्यों में से कौन सा ऐसा राज्य है जो गरीबी रेखा यानी बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे रहने वाले लोगों को ये फ्री में इंटरनेट मुहैया कराएंगे? तो इसका सही आंसर है केरल। सही आंसर है केरल। केरल सही राज्य है। अच्छा जी, केरल। अच्छा, केरल पहला राज्य, ऐसा पहला राज्य है जिसने ये भी घोषणा की कि इंटरनेट नागरिक, नागरिकों का एक मौलिक अधिकार भी है। इसी के तहत इन्होंने पहले उसको नागरिक का एक मौलिक अधिकार घोषित किया। अब जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे हैं लोग, उनके लिए ये फ्री में इंटरनेट प्रदान करेंगे। इसके लिए राज्य ने एक व्यवस्थाएं बना ली है और दिसंबर 2020 से ये लोगों को प्रदान करना शुरू करेंगे। अब अगर हम केरल की बात करें तो केरल के मुख्यमंत्री, तो मुख्यमंत्री कौन है यहाँ पे? पी यानी कि पिनरई विजयन, ये केरल के मुख्यमंत्री हैं। अच्छा जी, उपराज्यपाल की बात करें तो आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान ये उपराज्यपाल हैं। केरल की राजधानी की बात करें तो तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर आठ, विश्व आर्थिक मंच कब यूनिक ट्विन समिट की मेजबानी करेगा? अच्छा, ये मेजबानी कहाँ होगा? दावोस में। तो दावोस में विश्व आर्थिक मंच कब यूनिक ट्विन समिट का आयोजन करेगा? तो इसका सही जवाब है जनवरी 2021। कहाँ पे आयोजन होगा ये प्रोग्राम? दावोस। अब विश्व आर्थिक मंच यानी कि W E F, World Economic Forum. अच्छा, तो अब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम आता है टर्म्स, तो इससे रिलेटेड इसका स्टेब्लिशमेंट कब हुआ, इसकी स्थापना कब हुआ? तो ये 1971 में हुआ। 1971 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका भी हेडक्वार्टर जिनेवा में है, जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पे? जिनेवा में है, जो कि स्विट्जरलैंड में है। अच्छा, इसके फाउंडर, इसके फाउंडर और सीईओ कौन है? तो क्लाउस, क्लाउस श्वाब, क्लाउस श्वाब इसके फाउंडर और सीईओ कौन है? मुख्य कार्यकारी अधिकारी क्लाउस श्वाब हैं। सवाल नंबर नौ।
किस राज्य की पुलिस ने डिप्रेशन से ग्रस्त कर्मियों के लिए शुरू किया स्पंदन अभियान? किस राज्य पुलिस ने डिप्रेशन से ग्रस्त कर्मियों के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम स्पंदन रखा गया है? तो इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। अच्छा, छत्तीसगढ़ से रिलेटेड हमको याद करने वाली बात है कि इसके सीएम कौन है, मुख्यमंत्री कौन है? तो भूपेश बघेल हैं। भूपेश बघेल कौन है? भूपेश बघेल। और गवर्नर की बात करें, राज्यपाल की बात करें, राज्यपाल, राज्यपाल की बात करें तो अन अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके। माफ करिएगा, अभी नया नया वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा लिखने में दिक्कत है, आने वाले समय में बेहतर करने की कोशिश करेंगे। अनुसुईया उइके। सवाल नंबर हमारा दस, क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य ने मेरे मेरा वेतन salary tracker mobile app launch किया है? तो एक राज्य है जो अपने कर्मचारियों के लिए मेरा वेतन सैलरी ट्रैकर, जिससे कि उसके कर्मचारियों को मोबाइल संबंधित जितने भी विवरण हैं वो आसानी से मिल सके, उसके लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। और ये किस राज्य ने किया है? तो इसका सही जवाब है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर। अब जम्मू कश्मीर से कुछ इंपॉर्टेंट बात हम देखते हैं। जम्मू कश्मीर अब पूर्ण राज्य नहीं रह, रह, चु, रह चुका है। यहाँ पे धारा 370 खत्म करने के बाद इसको एक केंद्र शासित राज्य बना दिया गया है। केंद्र शासित राज्य, केंद्र शासित राज्य बन चुका है। तो अब यहाँ पे मुख्यमंत्री नहीं है, अब यहाँ पे उपराज्यपाल है। तो इस समय उपराज्यपाल कौन है जम्मू और कश्मीर के? गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू। अच्छा, मेरा वेतन ये जो एप्लीकेशन है ये जम्मू एंड कश्मीर के एनआईसी राष्ट्रीय विज्ञान सूचना केंद्र ने इसको बनाया है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने मिलकर बनाया है। तो अब एनआईसी के बारे में जान लेते हैं। तो एनआईसी जो जम्मू कश्मीर की एनआईसी है वहाँ पे इसकी स्थापना 1988 में हुआ था और मुख्यालय कहाँ पे है? तो जम्मू में है, जम्मू में। ठीक, तो अभी आज के हमारे सारे सवाल ख़त्म होते हैं। अब मैंने कल आपसे एक सवाल पूछा था कि विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है, तो उसका सही आंसर है तीन जून।
कल के सवाल का जवाब, तो विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? 3 जून को प्रत्येक वर्ष विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड बाइसिकल डे। आज का सवाल जिसका आप, जिसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। हाल ही में बासु चटर्जी का निधन हुआ, वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? ये आपके पास चार ऑप्शन है, जो भी इसमें से सही होगा आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके दीजिएगा। इसी के साथ सारे सवाल ख़त्म होते हैं। अब मैं आपका धन्यवाद दूंगा, आपने पूरा सुना। अब मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको अपने दोस्तों और अदर्स ग्रुप में शेयर करिए प्लीज़। और कोई कमी या जो भी आप सजेशंस देना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट में आप मुझे सजेशंस दीजिए। और ये इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं, जिससे आपको सारे पीडीएफ्स मिल सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।